गर्मियों के दिनों में ठंडा ठंडा डिज़र्ट खाना किसे पसंद नहीं होगा और डिज़र्ट खाने का मौका हम गर्मियों में बिल्कुल छोड़ना नहीं चाहते हैं। तो लीजिए फ्रेंड्स, न्यू किचन में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं लेकर आया आप सभी के लिए custard sevai recipe कैसे बता बनाना है सब कुछ बताऊंगी, वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। सबसे पहले ले लेंगे कढ़ाई को, गैस पर चढ़ा देंगे, उसमें डालेंगे एक टेबल स्पून घी। आप घी की जगह रिफाइंड ऑयल का भी इस्तेमाल कर सकते हो। उसके बाद से जैसे ही घी हमारी पिघल जाएगी उसमें हम डालेंगे sevai. sevai को हमने 100 ग्राम्स में लिया हुआ है और मेरी कटोरी से एक कटोरी भर करके ये मोटी वाली sevai है। और देख सकते हो आप लोग, जैसे ही घी पिघल जाएगा हम sevai को डाल देंगे और इसे चलाते हुए अच्छी तरीके से ये चारों तरफ से चलाते हुए इसे हल्का सा गोल्डन कलर आने तक भुनेंगे। तो फिलहाल लीजिए फ्रेंड्स, इन्हें भूनते हैं और खूबसूरत सा गोल्डन कलर आने का वेट कर सकते हैं। एक मिनट के अंदर ये बिल्कुल अच्छा सा खूबसूरत सा कलर आ जाएगा। मीडियम फ्लेम पर हम इस टाइम गैस को रखेंगे और अच्छे से sevai को खूबसूरत से कलर में भून लेंगे। उसके बाद से जैसे हमारा sevai भुन जाएगी उसमें हम डालेंगे दूध। दूध हमें 300 ग्राम यूज़ करना है, जिसमें से मैंने 200 ग्राम दूध क्या किया हुआ है sevai में पहले ही डाल दिया हुआ है। जैसे कि आप सभी देख सकते हो, इसी टाइम पे हम 200 ग्राम दूध इसमें डाल देंगे। डालने के बाद इसे कुक करेंगे दो मिनट से दो से तीन मिनट तक हम इसे गैस पे पकाएंगे। तो इस तरह से sevai हमारी अच्छी तरीके से कुक हो जाएगी। और देख सकते हो आप लोग, हमारी sevai लगभग कुक हो चुकी है। अब हम लेंगे जो बाकी का 100 ग्राम दूध बचा हुआ उसमें से 500 ग्राम दूध मैंने लिया हुआ है, उसमें दो चम्मच custard powder डालेंगे और custard powder को डालने के अच्छी तरह से चलाते हुए कंटिन्यू इसे मिक्स करेंगे। ध्यान दीजिएगा, हमें custard powder को अच्छी तरीके से मिक्स करना है ताकि इसमें बिल्कुल भी लम्स ना रहे, यानी कि गांठें ना पड़ी हुई रहे। तो देख सकते हो आप सभी फ्रेंड्स, इसे कंटिन्यू चलाते हुए मैंने घोल लिया हुआ है और इसमें अब कोई भी लम्स या गांठें नहीं है। तो चलिए अभी अपने कस्टर्ड को ले चलते हैं sevai के पास। sevai में कस्टर्ड को डाल देंगे और फटाफट से मिक्स करेंगे। ध्यान देने वाले, कस्टर्ड को डालते ही तुरंत हमें मिक्स करना है। उसके बाद बाकी का बचा हुआ दूध भी हम डाल देंगे और इसे भी अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। और देख सकते हो आप लोग फ्रेंड्स, मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया। और अब हम इसमें डालेंगे Sugar यानी कि चीनी। चार से पाँच बड़े चम्मच इसमें चीनी का डाला हुआ। आप अपने हिसाब से मीठा कम या ज़्यादा कर सकते हैं। उस तरह से लीजिए फ्रेंड्स, हमारा custard sevai बन करके रेडी हो गया है। चीनी डालने कुछ देर इसे कुक करेंगे और उसके बाद हम इसे निकाल करके रख देंगे बिल्कुल अच्छी तरीके से ठंडा होने के लिए। बहुत ही ज़्यादा ठंडा होने के लिए नहीं, बट इतना ठंडा हो जाए कि हम इसे गर्मा गर्म भी खा सकते हैं। अगर आपको गर्मा गर्म पसंद है तो आप इसे गर्मा गर्म खा सकते हैं। फिलहाल मेरा सजेशन फ्रेंड्स, अगर आप डिज़र्ट के तौर पर टेस्टी टेस्टी और ठंडा ठंडा खाना चाहते हैं तो चलिए इसे रख देते हैं बीस मिनट से पच्चीस मिनट के लिए ठंडा होने के लिए, रूम टेम्परेचर पर आने के लिए। रूम टेम्परेचर पर जैसे ही आ जाएगा हम इसे देख सकते हो आप लोग फ्रेंड्स, इसकी कंसिस्टेंसी क्या है। इसी तरीके से हमारी custard sevai बन करके रेडी हो गई है। आप चाहो तो इसी स्टेज पे इसे खा सकते हो। तो फिलहाल चलिए इसे सर्व करते हैं। एक शीशे की छोटी सी मैंने कटोरी ले ली हुई है। अब इसी में मैंने custard sevai को निकाल ली हुआ है। डेकोरेशन के तौर पे मैंने बहुत सारी चीज़ें जैसे यूज़ की, जैसे एप्पल्स है कटे हुए, ये सारी चीज़ें ऑप्शनल है। आप इनकी जगह चाहो तो कुछ और भी यूज़ कर सकते हो, बस dry fruits या बस फल ही इस्तेमाल कर सकते हो, या फिर सारी चीज़ों को स्किप करके बस custard sevai का मज़ा ले सकते हो। तो देख सकते हो फ्रेंड्स, अच्छी तरीके से मैंने सारी चीज़ों को अच्छे से डेकोरेट कर लिया हुआ है। और लीजिए हमारी टेस्टी टेस्टी custard sevai बन करके रेडी हो गई है।
अगर आपके पास Nariyal Ka Murada है तो आप इस तरह से एक छोटी सी गिलास में या फिर किसी भी चीज़ में निकाल करके उसके ऊपर सिर्फ Nariyal Ka Murada ऊपर से डाल दोगे तो भी ये खाने में बहुत टेस्टी लगता है। तो फिलहाल Nariyal Ka Murada था तो मैंने दूसरे वाले पर Nariyal Ka Murada डाला और साथ में थोड़े से अनार के दाने, एप्पल्स, बनाना और थोड़े से dry fruits, इन सभी चीज़ों को डालने के बाद हम इसे रख देंगे 10 से 20 मिनट के लिए फ्रिज के अंदर। और लीजिए हमारी ठंडा ठंडी बन करके तैयार है custard sevai recipe. ऐसी और सारी वीडियोस के लिए मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और बनाना चाहते हैं कुछ चटपटा तो उसकी रेसिपी की लिंक्स मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल कर रखी है, ज़रूर जाकर देखिएगा। Bye bye and take care.